एक बच्चे के करियर में बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप होता है कि जब वो टेंथ से इलेवेंथ मूव करता है तो उसको कोचिंग ज्वाइन करवानी चाहिए या नहीं करवानी चाहिए और किस बच्चे को यहाँ kota में एडमिशन करवाना चाहिए। ठीक है, मैं kota में रह रहा हूँ 1985 से, तो मुझे 39 इयर्स हो गए और एज ए फैकल्टी वर्कआउट करते हुए मुझे लगभग 30 साल हो गए। तो इस क्वेश्चन पे ये बहुत इम्पॉर्टेंट बन जाता है क्योंकि यहाँ से बच्चे का करियर डिसाइड होता है और अगर यहाँ पे आपने गलती कर दी, क्या प्रिकॉशंस लेनी चाहिए, और अगर गलती कर दी और ये सोचा कि नहीं kota में तो बेस्ट फैकल्टीज अवेलेबल है, हम बच्चे का एडमिशन यहाँ पे करवा देते हैं। देखिए पेरेंट्स, आप बात समझिए कि आप 4 से 5 लाख रुपए मंथली खर्च कर रहे हैं। मुझे मालूम है कि आप सिंसियर हैं, because अगर आप 5 लाख रुपीस पर ईयर आप अपने बच्चे के लिए खर्च सक-, कर सकते हैं तो डेफिनेटली आप चाहते हैं कि बच्चे का करियर बने। लेकिन अगर आपने गलत एक्शन ले लिया तो वो करियर बनने की बजाय इतना बर्बाद हो जाएगा कि फिर वो वापस उसकी रिकवरी पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ पे किन पॉइंट्स को देखना ज़रूरी है कि हाँ, आप चाहते हैं कि आप अपने बच्चे का एडमिशन या kota में कोचिंग्स में किसी कोचिंग में नीट या जेई के लिए आप करवाना चाह रहे हैं। तो हम पहले बात कर लेते हैं 10 टू 11th moving student और जिसको कि आप चाहते हो कि kota में, अ, कोचिंग दिलवाई जाए, चाहे वो नीट के लिए हो चाहे वो जेई के लिए हो, दोनों के लिए सिमिलर कंडीशन मैंने बताई है। अगर 11th में आप एडमिशन करवाना चाह रहे हैं तो आपको ये पॉइंट्स पेरेंट्स को देख लेने चाहिए और जो बच्चा देख रहा है इस वीडियो को उसको भी ये बात समझ लेनी चाहिए कि उसका लेवल क्या है, उसने अप टू 10th तक क्या किस किस तरह से अपनी पढ़ाई की है। अगर वो 11th में एडमिशन ले रहा है तो मेरा कहना यह है क्लास 8 टू 10th, देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्लास 8 टू 10th तक उसकी परफॉर्मेंस बेस्ट होनी चाहिए। अगर उसकी परफॉर्मेंस आप देख रहे हैं, परफॉर्मेंस अगर इसकी यहाँ पे अच्छी है और क्लास 8 में भी अच्छा था, 9th में अच्छा था, 10th में अच्छा था, 10th तक उसने कंप्लीट जो है अपनी प्रिपरेशन अच्छे से की हुई है, तो यहाँ 11th में वो आए। अगर बाई चांस यहाँ पे हम बाइफर्केशन करेंगे कई तरह की कैटेगरी के, एक बच्चा जो है एवरेज है, एवरेज है और एक है अबव एवरेज बच्चा, अबव एवरेज है और एक है बिल्कुल मैं बोल सकता हूं कि वो एक्सीलेंट कंडीशन में है, ठीक है ना। तो इन तीनों कंडीशंस में किस बच्चे को यहाँ 11th में आना चाहिए और नीट और जेई के लिए एडमिशन करवाना चाहिए, ठीक है। बट मैं इस बच्चे की बात कर रहा हूँ जो एवरेज है, जिसने बहुत सारे चैप्टर्स जो है अब तक पढ़ाई जो है बहुत कैजुअल वे में की है और उसकी स्पेशली अगर वो जेई की तैयारी कर रहा है तो उसकी मैथ्स वीक है। मैथ्स अगर वीक है तो फिर वो जेई के एडमिशन के लिए लायक नहीं है क्लास इलेवेंथ में, ठीक है ना। यहाँ पे दिक्कत ये आती है कि टेंथ तक तो ऐसी इसी तरह से मैथ्स पढ़ते रहे, लेकिन चाहते हैं कि जेई की जाए, ठीक है, और मैथ्स हो वीक, तो ऐसे केस में वो स्टूडेंट जो है परफेक्ट स्टूडेंट नहीं बनता, जेई जेई एस्पिरेंट तैयार नहीं हो सकता, क्योंकि इलेवेंथ टेंथ तक जो है यहाँ से ही कहते हैं ना कि पूत के जो लक्षण हैं वो पालने में नज़र आ जाते हैं, तो एट से टेंथ में पता लग जाता है कि ये बच्चा जो है आगे आके किस तरह से परफॉर्म करेगा, ठीक है ना। जो एवरेज रहा है, जिन्होंने बहुत सारे चैप्टर्स छोड़े हैं, तो यहाँ पे जो कंफ्यूजन है, डाउट बना रहता है कि वहाँ पे kota में बेस्ट फैकल्टी है, बहुत क्रीम फैकल्टीज़ हैं, वहाँ बहुत अच्छी तरह से पढ़ाया जाता है और मैं मेहनत करूँगा, मैं मेहनत करूँगा, डेली पच्चीस घंटा पढ़ूंगा, तो डेली पच्चीस घंटे पढ़ के और बोले मैं उस चीज़ को कवर कर लूँगा और मुझे एडमिशन लेकिन यहाँ पे वहाँ हो जाएगा, क्योंकि अच्छे टीचर्स मिलेंगे और अच्छी हम पढ़ाई करेंगे तो वर्कआउट हो जाएगा। ये कभी पॉसिबल नहीं होता, उल्टा होता है। इतना बड़ा सेटबैक जो होता है उसके बाद में बच्चा वापस अपने घर जाता है। जब एक महीने के बाद में विद इन वन मंथ जब उसको समझ में आ जाता है कि मैं इसको यहाँ पे जो कैरी नहीं कर पा रहा हूँ, यहाँ जिस तरह से परफॉर्म करना है वो वर्कआउट नहीं हो पा रहा है, तो जब वो घर पे जाता है तो वो डेढ़ महीने लेट हो जाता है और उसके बाद जब वहाँ पढ़ाई चालू करता है तो और लेट हो जाता है। तो इस तरह से पूरा इलेवेंथ जो है बर्बादी के करार पे पहुँच जाता है। तब फिर जो है ये बात जो एडमिशन की और दूसरी चीज़ें हैं ये सारी की सारी जब इलेवेंथ जो वीक हो गया पूरा बैकलॉग में चला जाता है, ठीक है, बैकलॉग में चला जाता है, उसकी प्रिपरेशन जो है दोबारा हो नहीं पाती है। कहीं पे भी जो वहाँ पे लोकल लेवल पे कोचिंग्स है या स्कूल है, वहाँ पे सब जगह चैप्टर्स आगे से आगे पढ़ाए जा रहे होते हैं, तो तीन तीन चार चार चैप्टर वो पीछे हो जाता है। तो उस तरह से उस उसको प्रॉब्लम होनी है क्योंकि इतनी डबल मेहनत वो कर नहीं सकता, ठीक है ना। तो एक बहुत ही नेचुरल वे में पढ़ाई होती है और अगर उसने बहुत अच्छे से तैयार किया हुआ है तो एवरेज बच्चे को तो बिल्कुल यहाँ पे kota में एडमिशन नहीं लेना चाहिए। एवरेज मीन्स जिसने अब तक पढ़ाई में ध्यान नहीं दिया। और ये कमिटमेंट कि यहाँ टीचर अच्छे हैं, यहाँ पढ़ाई अच्छी होती है, यहाँ सिलेबस अच्छे से कराया जाता है, यहाँ कोचिंग इंस्टीट्यूट्स अच्छे हैं, वो यहाँ कोई फ़ायदा नहीं देने वाले उस बच्चे के लिए। ये मैं इतना फर्म वे में इसलिए बोल रहा हूँ कि I have the thirty nine years of living in Kota, Kota में थर्टी नाइन ईयर्स रह रहा हूँ और तीस साल पढ़ाने का एक्सपीरियंस है। उस बेस पे इस बात को बोल पा रहा हूँ कि उस बच्चे का एक ही एक नुकसान नहीं होता, कई सारे नुकसान होते हैं। पैसा बर्बाद होता है, पूरा पैसा बर्बाद हो जाता है, महीने डेढ़ महीने की पढ़ाई ख़राब हो जाती है। और जब घर पे जाता है तो जब वो डेढ़ दो महीने का बैकलॉग लेके जाता है तो उसका जो मोरल है वो डाउन हो चुका होता है, फिर वो पढ़ाई नहीं करता, फिर उसकी इलेवेंथ बर्बाद हो जाती है। और या नीट ले लो भैया, आप नीट ले लो या जेई ले लो, इसमें इलेवेंथ से जो है ना, इलेवेंथ से सिक्सटी परसेंट पार्ट आता है और ट्वेल्थ से जो है फोर्टी परसेंट सिलेबस। ये एक एवरेज बता रहा हूँ, सभी के लिए बता रहा हूँ, चाहे नीट हो जेई हो, ये सिलेबस जो है तैयार होके वहाँ पे नीट और जेई का पेपर बनता है, ठीक है ना। जब इलेवेंथ में जो मेनली सिक्सटी परसेंट है, that is known as the foundation for this competition, for the NEET and for the JEE. जब ये इसका फाउंडेशन बनाने वाला है और वो फाउंडेशन जब वीक हो जाती है तो ट्वेल्थ में जो वो वीकनेस है उसको लेके जब वो उतरता है बच्चा, मैं वीक बच्चे की बात कर रहा हूँ, तो वो कभी कवर नहीं होता, कभी रिकवरी नहीं हो पाती है। वो जो बैकलॉग है वो बना रहता है। और फिर जो है पेरेंट्स भी ये सोचते हैं कि हो क्या गया, बच्चा भी सोचता है कि ये हो क्या गया। हो ये गया है कि आपने डिसीजन गलत ले लिया, आपने डिसीजन गलत ले लिया है। अगर बच्चा वीक है, है तो पेरेंट्स को भी बोल रहा हूँ और मैं स्टूडेंट को भी बोल रहा हूँ कि उस केस में आपको एडमिशन नहीं लेना है। यहाँ kota में कोई ऐसे कोई यहाँ पे ऐसे नहीं कि कोई घुट्टी पिला दी जाती है या कोई मंत्र मार के आपके दिमाग में जो है सीधा स्ट्रेट जो है आपको मन से एंट्री करा दी, आपको चीज़ें याद हो गई। पढ़ाई बहुत ज़्यादा उस तरह से करनी पड़ती है। और ऐसे केस में कॉन्सेप्ट जब क्लियर करने में किसी बच्चे को दिक्कत हो, एक कॉन्सेप्ट होते हैं, छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट्स होते हैं, उसको क्लियर करने में उसको आधा पौन घंटा लगता है, तो वो चीज़ यहाँ पे दो मिनट में समझा दी जाती है और उस कॉन्सेप्ट पे फिर आपको आठ दस क्वेश्चंस करने होते हैं। तो ऐसे केस में जिस बच्चे का अब जो फ्लो अच्छा नहीं है, जो अच्छे से वर्कआउट नहीं कर पा रहा है, उसके लिए कैसे पॉसिबल है कि जो डेढ़ घंटे आज जो तीन घंटे की पढ़ाई हो गई है, दो दो पीरियड होते हैं डेली के, कहने का मतलब दो चैप्टर की दो जो सब्जेक्ट्स हैं उनकी क्लासेस होती हैं, तो उनका भी वो रिकवर नहीं कर पाता। फिर डी पी पीज़ हैं, फिर शीट को लगाना है, फिर डाउट में जाना है, दूसरी चीज़ें हैं। और यहाँ पे जो रहने में जो हर्डल्स हैं, हर्डल्स रहने की हैं कि यहाँ पे आपके कपड़े हैं, दूसरे आपका हॉस्टल में रह रहे हैं, आपको बाहर का जो चीज़ें मैनेज करनी पड़ती है। यहाँ स्टूडेंट्स वैसे भी स्टूडेंट्स रहते हैं जो चाहते हैं कि आप पढ़ाई न करें, वो स्टूडेंट भी यहाँ पे रहता है, ठीक है। उन सबसे बच के और अपना अपने आप को फोकस करना, अपने आप को फोकस करना और खाली पढ़ाई पे ही ध्यान देना, ये सब चीज़ों को मैनेज करना भी बड़ी बात है। फिर आप अपने पेरेंट्स से अलग रह रहे होते हो, ठीक है ना। तो पेरेंट्स से मैं ये भी पूछना चाहूँगा कि, कि आपने जब पढ़ाई की थी तो आप अपने पेरेंट्स के साथ रहते थे या अलग रहते थे, ठीक है ना। और मतलब अगर इस क्वेश्चन का जवाब अगर ये है कि मैं अपने पेरेंट्स के साथ रहते थे तो अलग होने में क्या-क्या जो नुकसान है वो पेरेंट्स को अच्छी तरह से मालूम होने चाहिए कि, कि क्या दिक्कतें आती हैं, होम सिकनेस फील करता है बच्चा, सारी बातें आती हैं, उन सबको मैनेज करने वाला। तो उन सब चीज़ों को जो मैं बहुत जल्दी जल्दी बोले जा रहा हूँ, इन सब चीज़ों को क्या करना पड़ेगा, पहले आपको ये देखना पड़ेगा कि आपका बच्चा इन सब बातों के लायक है क्या, वो होम सिक तो नहीं फील करेगा, वो स्ट्रांग है, मेंटली स्ट्रांग है क्या, वो सारी चीज़ें जो मैं बता रहा हूँ वो मैनेज कर पाएगा, वो सब इन चीज़ों को वर्कआउट कर पाएगा, और क्या फिर वो अच्छा परफॉर्म कर पाएगा। खाली आपने एक चीज़ सोच ली, आपके पास में तो 4 से 5 लाख रुपए साल भर देने के लिए है, आपने सोचा नहीं हम अच्छा पढ़ाएंगे, अच्छे टीचर हैं kota में, अच्छे टीचर हैं, वो तो बहुत अच्छा पढ़ाएंगे, सारी पढ़ाइयाँ अच्छी होती है, खाना अच्छा है, मैथ्स अच्छे हैं, सारी बातें मानता हूँ, सारी बातें, बातें बहुत अच्छी हैं, लेकिन बच्चा वीक है, उसका हम क्या करेंगे। तो उस तरह से आप वर्कआउट नहीं कर पाएगा। एवरेज बच्चे को never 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 in Kota, कभी भी kota में नहीं आना चाहिए। वो हर तरह से उसका नुकसान ही नुकसान है और कुछ नहीं होने वाला। मैं बात करूंगा कि अबव एवरेज बच्चे की। अबव एवरेज बच्चा मीन्स जो कि जिसने कॉन्सेप्ट्स जानता है, समझता है, सारी चीज़ों को वर्कआउट कर सकता है, ठीक है। जो, जो बच्चा अपने, कई बार ऐसा होता है कि अपने लोकल प्लेस पे एक बच्चा बिल्कुल टॉपर रहता है, वो बिल्कुल टॉपर होता है, और जब वो यहाँ पे kota में आता है तो एकदम डफर हो जाता है, वो टॉपर से डफर में कन्वर्ट हो जाता है। रीज़न पता है कि वो वहाँ अपने लोकल प्लेस में उनके जो टीचर्स थे और 50 बच्चों के बीच में वो वहाँ पे हीरो था, वो बच्चा टॉपर था। लेकिन जब वो यहाँ आता है तो यहाँ पे जब इतने बच्चे होते हैं उनके बीच में जब उसकी परफॉर्मेंस बेकार जाती है और वो जो है उसकी जो परफॉर्मेंस मन से आधे से भी कम उसकी रैंक चली जाती है, तो उसे लगता है ये क्या हुआ, मैं तो वहाँ पे अपने लोकल प्लेस में तो मैं टॉपर रहता था और यहाँ कैसे गड़बड़ हो गया। तो ये होती है अबव एवरेज बच्चे की कहानी, जो कि मतलब अपने लोकल प्लेस पे अच्छा परफॉर्म कर रहा होता है, लेकिन कहीं ना कहीं उसको गड़बड़ होती है कॉन्सेप्ट्स में कि किसी तरह से ठीक है टॉपर है, टीचर अप्रिशिएट कर रहे होते हैं, वो अपनी जगह का हीरो होता है, ठीक है ना। लेकिन यहाँ आने के बाद में अचानक जो है अगर सिलेबस वेल प्रिपेयर्ड नहीं है तो मैं एक चीज़ सलाह देना चाहूँगा उन बच्चों के लिए जो कि अबव एवरेज हैं। अब कैसे तोलें इस बात को, कैसे हम एनालाइज करें कि मेरा बच्चा पेरेंट्स ये कैसे एनालाइज करें कि मेरा बच्चा अबव एवरेज है और बच्चा खुद कैसे डिसाइड करे कि वो अबव एवरेज है। तो क्लास एट से लेके टेंथ तक उसकी कैसी परफॉर्मेंस रही थी और जब वो इलेवेंथ में यहाँ आना चाहे, kota में एडमिशन लेना चाहे, तो उसको एक काम करना ही पड़ेगा कि इलेवेंथ के जो चैप्टर्स हैं वो चाहे फिजिक्स के, केमिस्ट्री के, मैथ्स के हैं, उनके तीन तीन चार चार पाँच पाँच चैप्टर्स को उनको पहले से ही तैयार करके आना पड़ेगा एकेडमिक लेवल पे। ये मैं बात कर रहा हूँ अबव एवरेज बच्चे की, जो कि अगर चाहता है कि वो यहाँ पे इसके यहाँ जिस स्पीड से वर्कआउट होता है, जिस स्पीड से पढ़ाया जाता है, उसको अगर अच्छे से पढ़ना चाहे, और वो सारी कंडीशंस तो साथ में अटैच्ड ही हैं कि आप चार से पाँच लाख रुपए खर्च करते हो, यहाँ पे खाने का है, ठहरने का है, होम सिक है या नहीं है, मेंटली स्ट्रांग है या नहीं है, इन सब बातों को देखना है। और भी जो नेगेटिविटी यहाँ पे kota में बच्चे फैलाते हैं आपस में, जो नहीं पढ़ने वाले बच्चे होते हैं उनके ग्रुप्स हैं, कहीं उस ग्रुप में शामिल तो नहीं हो जाएगा या इन्वॉल्व तो नहीं कर लेंगे। जो दूसरी चीज़ें हैं जो कि यहाँ पे डिस्ट्रैक्ट कर सकती हैं, उन सब चीज़ों से वो क्या फोकस्ड बना रहेगा, इतनी अगर गारंटी बच्चा खुद और पेरेंट्स दोनों मिलके ले सकते हैं तो अबव एवरेज बच्चे को यहाँ एडमिशन करवाना चाहिए, क्योंकि ये सब जितनी भी कंडीशंस हैं ये मीट आउट होनी ज़रूरी है। तो आप बच्चे को यहाँ एडमिशन करवाइए, है ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जो जिस तरह का जो टीचिंग लेवल है वो अच्छा है, सारी चीज़ें, लेकिन बच्चा फोकस्ड होना चाहिए। बच्चे को ये आपको पेरेंट्स को भी कंफर्म होना चाहिए और स्टूडेंट को भी कंफर्म होना चाहिए कि चाहे वो नीट में जा रहा हो, चाहे जेई में जा रहा हो, उसको पता है कि मैं बिल्कुल खाली वहाँ पढ़ाई करने के लिए ही जा रहा हूँ और मैं उसको वर्कआउट कर पाऊँगा, मैं उसको वर्कआउट कर पाऊँगा। एक आपको मैं टिप दे रहा हूँ, आप इस चीज़ को समझने के लिए अपने बच्चे को, पेरेंट्स से बोल रहा हूँ कि बच्चे को लेके यहाँ पे kota में आ जाइए और जो यहाँ पे आपके कोई वेल नोन होंगे या जो भी कुछ होंगे, जहाँ बच्चा पढ़ रहा होगा उसके साथ में उसको तीन चार दिन रखिए कि ये देखो कै, कैसी पढ़ाई हो रही है, उसको समझे वो, है ना। तो उससे उसको आइडिया आ जाएगा कि किस स्पीड पे कैसे कैसे डेली कितना वर्कआउट करना पढ़ना पड़ता है। तो इस तरह से उसको कि मैं वो चीज़ कर पाऊँगा नहीं पाऊँगा, है ना। तो फिर हम एडमिशन के लिए आगे प्रोसीजर बढ़ाएंगे और एडमिशन लेंगे, ठीक है ना। हम मैम बात कर रहे हैं एक्सीलेंट बच्चे की, जो कि शुरू से ही बहुत शार्प बच्चा रहा है एंड क्रीम बच्चा रहा है, तो उसको तो डेफिनेटली kota में आना चाहिए, ठीक है। उसको kota में आना चाहिए, चाहे वो नीट की प्रिपरेशन कर रहा है या चाहे वो जेई की प्रिपरेशन कर रहा है, क्योंकि kota में जो जिस तरह से नोट्स मिलते हैं, जिस तरह से क्लासेस डिस्कस होती हैं, सारी बातें होती हैं, तो उस बच्चे को क्या होगा कि वो ऑलरेडी डायमंड होता है, तो डायमंड को उसकी और शार्पनिंग हो जाएगी और वो जैसे ही शार्प होगा तो शाइनिंग, सॉरी शार्पनेस नहीं बोलूँगा मैं उसको, और ज़्यादा शाइन कर दिया जाएगा और और ज़्यादा शाइन कर दिया जाएगा तो उसको में और एक्सीलेंस आ जाएगा और उसके बाद में वो अच्छे से अच्छा परफॉर्म कर पाएगा, क्योंकि पहले से उसका मीन्स बेसिक्स उसके स्ट्रांग हैं, बेसिक्स सारे स्ट्रांग हैं, मेंटली वो स्ट्रांग है और वो फिजिकली स्ट्रांग है, वो सारी चीज़ें उसको मैनेज कर सकता है, वो हॉस्टल मैनेज कर सकता है, खाने को मैनेज कर सकता है, अपने कपड़े वगैरह, अपनी तैयारी और अपने आप को कंट्रोल में रख सकता है। कंट्रोल में कि फोकस्ड रहेगा, पढ़ाई में फोकस्ड रहेगा और इस तरह से वो पेरेंट्स भी उसमें खुश रहेंगे और वो बच्चा भी खुश रहेगा। तो जो एक्सीलेंट कंडीशन में है उसको बोले क्यों, यहाँ पे एक क्वेश्चन ये भी आता है कि मीन्स जब वो एक्सीलेंट बच्चा है तो फिर यहाँ kota में क्यों एडमिशन कराना। यस, इसका जवाब मैं देना चाहूँगा कि जब वो एक्सीलेंट है, वो हो सकता है कि वो अपने घर बैठे ही मीन्स कोई भी नीट या जेई कुछ भी क्लियर कर दे। यहाँ क्या मिलेगा उसको, यहाँ मिलेगा उसको उसकी शार्पनेस। और जब इतने सारे बच्चों के बीच में वो बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा होगा तो जो कॉन्फिडेंस यहाँ पे क्रिएट होता है वो चीज़ जो है उसको आगे नीट में, जेई में एडमिशन के लिए मीन्स वो बहुत ही कॉन्फिडेंस के साथ में उसको देगा। और यहाँ जो मॉक टेस्ट चलते हैं, जो कोचिंग इंस्टीट्यूट्स के जो मॉक टेस्ट वगैरह चलते हैं, उनके साथ में वो उनमें बैठेगा और उसके बाद में उसकी जो परफॉर्मेंस है हज़ारों बच्चों के बीच में जो है सामने आएगी, तो डेफिनेटली वो बच्चा जो है अच्छे से अच्छा परफॉर्म करेगा। मेन थिंग, मेन पॉइंट क्या है, that provides the confidence booster. It's Kota provides the confidence booster for the excellent student. Excellent student के लिए है, है ना। ये चीज़ ध्यान रखिए कि क्या एक्सीलेंट स्टूडेंट को क्वेश्चन यहाँ पे कई बार ऐसे भी पूछ लेते हैं कि कोचिंग की क्या ज़रूरत है, ऑनलाइन वो टेस्ट सीरीज़ वगैरह ज्वाइन कर ले, वैसा कर ले, लेकिन नहीं, ऐसा है। पढ़ाई जो इलेवेंथ और ट्वेल्थ की है, ये मैंने लिखा कि सिक्सटी परसेंट सिलेबस इलेवेंथ से आ रहा है और ट्वेल्थ से जो फोर्टी परसेंट सिलेबस आ रहा है, इस इन चीज़ों को फिर आपस में जो है ये इनकी जगलिंग होती है। ये जो कॉन्सेप्ट्स ऐसे हैं इलेवेंथ और ट्वेल्थ के, ये आपस में मिक्सअप होके ये जो क्वेश्चंस हैं, चाहे नीट का हो या जेई का हो, वो बनता है। तो वो सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस होती है और उन प्रैक्टिस से फिर जो है बच्चे में और ज़्यादा चमक आ जाती है और वो जो है अच्छा परफॉर्म कर पाता है। तो main point what the Kota is providing, it provides the confidence, confidence, and Kota is a confidence booster for the excellent student, and that Enables student to go through the NEET और जेई। जेई में फिर इजीली इजीली सिलेक्शन जो है वो ले लेता है, इवन टॉपर बनते हैं, ठीक है ना। टॉपर वहीं से आते हैं। टॉपर को पहले से भी पता होता है, एक्सीलेंट बच्चे को पहले भी पता है होता है कि मुझे करना क्या है, और उसको उसको वर्कआउट करता है, और इस तरह से वो बिल्कुल अंडर टेन या अंडर हंड्रेड की जो रैंक वाले बच्चा होता है, मैं ये ये बच्चा वो है, मैं उसकी बात कर रहा हूँ, ठीक है ना, ये बच्चा वो है, उस कंडीशन वाला बच्चा है, तो वो ऑलरेडी एक्सीलेंस होता लेके आता है, फिर उसको और शार्पनिंग होती है, फिर उसकी और शाइनिंग होती है, फिर वो जो है उस और सब कुछ अंडर कंट्रोल होता है, उसका सारा सब कुछ अंडर कंट्रोल होता है, तो बिल्कुल स्वाभाविक है कि सिलेक्शन क्यों ना हो, ठीक है। ये एवरेज बच्चा जो है ये कई बार कंट्रोल खो देता है, इसका जो अबव एवरेज बच्चे की बात कर रहा हूँ, ये कई बार कंट्रोल खो देता है। इसमें हो सकता है कि कुछ जैसे कभी बैकलॉग आ जाए तो फिर उसकी रिकवरी नहीं होती है, तो यहाँ पे दिक्कत आ जाती है। और एवरेज बच्चे को एवरेज बच्चे को तो कतई kota में एडमिशन नहीं करवाना चाहिए, उसमें डबल नुकसान है। इलेवेंथ में जो है करवाएंगे तो इलेवेंथ बर्बाद हो जाएगी, इलेवेंथ बर्बाद हो जाएगी तो उसके बाद में ट्वेल्थ बर्बाद हो जाएगी, और साल भर में जो kota में चार से पाँच लाख रुपए जो हैं वो भी बर्बाद हो जाएंगे। उसके बाद जब बच्चा घर पे पहुंच जाएगा तो उसके बाद में उसका कॉन्फिडेंस भी ख़त्म हो जाएगा और उसके इस तरह से वो कुछ भी नहीं कर पाएगा। इसके बाद में ट्वेल्थ भी बर्बाद हो जाएगी, इस तरह से करियर भी बर्बाद हो जाएगा। तो ओवरऑल कोई मतलब नतीजा इसमें निकलेगा नहीं। अगर आप चाहते हैं मेरी बातों को पॉजिटिवली लीजिएगा और समझिएगा क्या कह रहा हूँ, वेल एक्सपीरियंस्ड हूँ, that's why. और kota में मैंने बताया थर्टी नाइन ईयर्स से रह रहा हूँ, तो ये सारी चीज़ें देखते आया हूँ, तो उस आधार पे मैंने चीज़ों को आपको समझाया। मैं चाहूँगा कि आप अपना बेस्ट टू बेस्ट इन इस चीज़ को, इसको एनालिसिस करके और उस आधार पे आप जो है अपना जजमेंट लें, एडमिशन लेना है या नहीं लेना है, ये सब चीज़ें जो है इस वीडियो के माध्यम से आपको पता चल सकती हैं। All the best for for all the parents जो अपने बच्चे का करियर बनाना चाहते हैं, और all the best for the students जो चाहते हैं कि वो फ्यूचर में आगे अच्छा परफॉर्म करें।